देखिए, मध्य प्रदेश में 50,000 लोग तैयार बैठे हैं, बाकी के राज्यों में भी हम लोग कुल मिला के बात करें तो 2 से 2.5 लाख लोग तैयार बैठे हैं। एक अगर यहाँ पर आदेश होता है और वो कहते हैं कि हमको Delhi जाना है तो अलग अलग रास्तों से होकर हम लोग Delhi की ओर रवाना हो जाएंगे।
वो लिख के दें, हम करेंगे साइन वहाँ पर। उम्र के दें लिख के। अपनी तो दाल बेच रहे 150 रुपये किलो, हमारी 10 रुपये नहीं चक रहे।
तौर ते लेंगे।
निर्णय लिए
जानबूझ के पागल बना रही है। वो सोच रहे हैं किसान है, 2-4 दिन बैठ के चले जाएंगे, लेकिन हम जाने वाले नहीं हैं।
हमारे साथ इस समय मध्य प्रदेश से आए हुए कुछ ऐसे लोग हैं जो किसान यूनियन के और किसान आंदोलन का इसका हिस्सा बनने आए हैं। साथ साथ ये पूरा इंट्रोडक्शन आप खुद दें तो ज़्यादा सही रहेगा। आप पहले बताएं आप कहाँ से आए हैं, किस संगठन से आए हैं, नाम भी बताइए, सब कुछ बताइए।
जी, मेरा नाम लोकेश मुजालदा है। जय आदिवासी युवा शक्ति जयस का मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ और हम लोग यहाँ पर किसानों का समर्थन करने आए हैं क्योंकि इस देश के पहले किसान, आदिम किसान हम लोग हैं, आदिवासी लोग, और किसान हमारे भाई हैं। यहाँ पर बिल्कुल आदिवासी किसान है, क्योंकि आप जानते हैं कि आदिवासी मतलब आधे अनादि काल से इस देश में रहने वाला, और सबसे पहला किसान जो है वो आदिवासी ही है।
आदिवासी किसान हैं आप?
उसके बाद और लोगों ने खेती करना शुरू की, तो ये सब हमारे भाई है, ये हमारे परिवार के सदस्य हैं। हम इनके अन्नदाताओं की आवाज़ को उठाने आए हैं। और क्यों हम लोग यहाँ पर स्पेशल इसलिए भी आए हैं क्योंकि पहली बार किसी किसान आंदोलन में आदिवासियों का पांचवीं अनुसूची का मुद्दा मांग के तहत रखा गया है। आदिवासी समाज पिछले 78 वर्षों से सरकार के सामने पांचवीं अनुसूची की मांग को लेकर, पांचवीं अनुसूची को धरातल पर अमल में लाने को लेकर मांग कर रहा है, लेकिन एक बड़े आंदोलन में, राष्ट्रीय स्तर के आंदोलन में पांचवीं अनुसूची का मुद्दा रखा गया है। तो ये लड़ाई जो है सिर्फ पंजाब और हरियाणा के किसानों की नहीं है, इस देश में रहने वाले तमाम किसानों, 85% किसानों की लड़ाई है और उस लड़ाई में हम लोग मध्य प्रदेश से प्रतिनिधित्व करने के लिए आए हैं। हमारे साथ में गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड की टीमें भी है। वो अभी हमारा वेट कर रहे हैं कि अगर हम लोग यहाँ से, हम जो आंदोलन की कमेटियाँ हैं, कमेटी अगर डिसाइड करती है कि हम लोगों को Delhi जाना है तो वो हम लोग कॉल करेंगे और वो Delhi की ओर कूच करेंगे।
तो देखिए किस तरीके से बता रहे हैं कि पूरी तैयारी वहाँ पर भी है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, हर तरफ तैयारी है किसानों की। जैसा भी लीडरशिप आदेश करेगा वो ये लोग कूच करेंगे। लेकिन उससे पहले सवाल ये भी बन रहा है कि एक आदिवासी किसान हैं आप, आपको क्या लग रहा है कल का जो निर्णय आया है, कल का निर्णय बताया गया कि कुछ चीज़ों पर MSP दी जाएगी, 5 साल की गारंटी दी जाएगी MSP पे, क्या लग रहा है ये निर्णय कैसा है, क्या ये किसानों के समर्थन में है?
5 साल की गारंटी क्यों दी जाएगी जब किसान इतने दिनों से मांग कर रहे हैं? पिछली बार भी 13 महीनों तक किसान सड़कों पर आंदोलन कर रहे थे, तब 3 कृषि कानून तो वापस लिए गए, लेकिन MSP पे भी बात की गई थी, उसको लागू नहीं किया गया। अभी और झुंझुना थमाने की कोशिश करी है। यहाँ की केंद्र सरकार नहीं चाहती कि किसान उन्नति करे और किसान को उसका हक मिले, उसकी जो कीमत है उसको मिल पाए। तो किसान तो ये चाहता है कि एमएसपी पूरी तरीके से लागू हो, 5 साल के लिए नहीं, हम टेम्परेरी की बात नहीं कर रहे हैं, हम परमानेंट सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं यहाँ पे। और परमानेंट सॉल्यूशन के लिए यहाँ पर पूरे देश के लोग जुटे हुए हैं, अन्नदाता लोग जुटे हुए हैं और इसका हिस्सा सभी को बनना चाहिए। और लगातार मीडिया के माध्यम से तमाम जगह पे ये न्यूज़ जा रही है, इस आंदोलन को पूरे देश के लोग देख रहे हैं और हम लोग भी उसी जगह देखकर हम लोग यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। आज हम 5 लोगों के डेलीगेशन के रूप में आए हैं। हम लोग आदिवासी समाज का चूँकि प्रतिनिधित्व करते हैं, हम लोग भी जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ते हैं। हम लोग वहाँ पर हमारी ज़मीन को बचाना चाहते हैं, जो ज़मीन अडानी अंबानी को बेची जा रही है। आप देखिए हसदेव में आज जंगल को उजाड़ा जा रहा है। जब अमेजन का जंगल जल रहा था तो पूरे विश्व के लोगों ने प्रतिक्रिया दी, उन्होंने कहा कि अमेजन जंगल विश्व का फेफड़ा है, उसको बचाना चाहिए। तो वैसे की वैसे छत्तीसगढ़ का जो हसदेव जंगल है वो भारत का फेफड़ा है, उसको भी बचाने के लिए तमाम समुदाय के लोग धीरे धीरे आगे आ रहे हैं। ये अच्छी बात है। हम किसान यूनियन संगठन का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने,
लगभग आपको कितना लग रहा है कि कितने किसान अगर दिल्ली कूच किया जाएगा तो लगभग क्या लग रहा है आपके समाज से, किसानों से कितनी संख्या दिल्ली कूच करेगी?
देखिए मध्य प्रदेश में 50,000 लोग तैयार बैठे हैं, बाकी के राज्यों में भी हम लोग कुल मिला के बात करें तो 2 से 2.5 लाख लोग तैयार बैठे हैं। एक अगर यहाँ पर आदेश होता है और वो कहते हैं कि हमको दिल्ली जाना है तो अलग अलग रास्तों से होकर हम लोग दिल्ली की ओर रवाना हो जाएंगे।
दिल्ली की ओर रवाना हो जाएंगे। महिला भी हमारे साथ है, इसी संगठन से है। आपको क्या लग रहा है, आप लोगों की कितनी तैयारी है?
तैयारी तो हमारी बहुत अच्छे से कई महीनों से भी हो रही है, चर्चा चल रही थी। जहाँ की यदि यहाँ की कमेटी से हमें आदेश देती है तो हमारे मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात से भी कई आदिवासी लोग आ सकते हैं दिल्ली।
तो लगातार देखिए ये जैस संगठन है जो इस समय 5 लोग का डेलीगेशन यहाँ पे आया हुआ है, मध्य प्रदेश से आया हुआ है आदिवासी समाज, क्योंकि कुल 12 मांगों में आदिवासियों की भी कुछ मांगे हैं जो किसानों ने रखी है सरकार की तरफ। अब सरकार किस तरीके से उन मांगों को मानेगी कि नहीं मानेगी, लेकिन अभी एमएसपी को लेकर, एमएसपी की गारंटी को लेकर 5 साल की गारंटी दे रही है। तमाम और लोग हैं, उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए, 5 साल की गारंटी आपको मिल रही है, 5 साल की गारंटी मिल रही है आपको?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं लेगा कोई जिम्मेदार नहीं लेगा उनकी। ये तो हर दफा झूठ बोलते हैं।
झूठ बोलते हैं।
वो तो और क्या।
अच्छा, क्यों लग रहा है, क्यों झूठ बोलते हैं क्या?
कमाल होगी, आप रिकॉर्डिंग फेर कर देते हैं, इसका क्या फायदा? वो लिख के दें, हम करेंगे साइन वहाँ पर।
अच्छा, 5 साल की गारंटी से खुश नहीं है?
सारी उम्र के दे लिख के। अपनी तो दाल बेच रहे 150 रुपये किलो, हमारी 10 रुपये नहीं चक रहे।
परमानेंटली तौर पे लेंगे, जो भी लेंगे परमानेंटली तौर पे लेंगे।
हाँ
परमानेंट तौर पे लेंगे
परमानेंट
हाँ, परमानेंट, 5 साल की गारंटी देगी, लेके जाएंगे, ये परमानेंटली लेके
तो परमानेंट देगी सरकार,
लो ना,
जाएंगे।
लेके जाएंगे।
हाँ, जो भी होगा वो उसको जो पहला लारा लाया था उसमें
9 फुट पानी था, कोई फसल हो रही मारे 9 फुट में, कोई फसल हो रही 9 फुट पानी में ना, कणक ना गन्ना कुछ नहीं हो रहा।
हाँ,
कुछ नहीं हो रहा। पर जो ये गारंटी
कुछ नहीं हो रहा।
सरकार पीछे नहीं हम लगेंगे,
है उसको पूरी पूरी तरह से बना के जाएगी। जो।
सरकार के पीछे हम नहीं लगेंगे, नहीं लगेंगे।
सरकार के पीछे नहीं लगेंगे ये कह तो रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से अभी किसानों के जो मुखिया हैं सरवर सिंह पंडेर हैं, उन्होंने भी कल कहा है कि हम इसके बारे में सोचेंगे। तो क्या लग रहा है, क्या अब चौथे दौर की बैठक है, आगे और बैठक, क्या सोच विचार किया जाएगा, क्या लग रहा है? क्योंकि अब तो आप जिस तरीके से बताया जा रहा है सरकार टाल ही रही है आपकी चीज़ें, तो किस चीज़ पे अब चर्चाएं बाकी है?
बात तो यही है, जैसे हमारे को नुमाइंदे बोलेंगे तो हम ऐसे करेंगे, हम तैयार हैं, कोई बात नहीं, हम उनके इशारे पे चलेंगे।
उनके इशारे पे चलेंगे, जैसा वो कहेंगे वो करेंगे।
हाँ, जैसे वो कहेंगे हम चलेंगे। ऐसे 21 तारीख तक देखेंगे उसको, नहीं फिर उसके बाद जाएंगे पार, हरियाणा हो कुछ भी हो फिर पार कर देंगे।
तो 21 तारीख तक का समय है। लेकिन आपको क्या लग रहा है कि सरकार ने जो कल निर्णय लिया है,
सरकार जानबूझ के पागल बना रही है। वो सोच रहे हैं किसान है 2-4 दिन बैठ के चले जाएंगे, लेकिन हम जाने वाले नहीं हैं। ठीक है, हम जो जहाँ बैठ के बैठ के, जहाँ खड़ के खड़ के।
क्या अपडेट है आपके पास कि और जगह के कितने किसान हैं जो आएंगे आपके साथ और प्रदेशों के, क्या कुछ ऐसा अपडेट है?
किसान है कहानी, बिहार, बंगाल, यूपी, आंध्रा, उड़ीसा, कर्नाटका, केरला, हर एक जगह किसान है।
तो सब तैयार हैं?
किसान है कहानी, हर एक किसान तैयार है।
तैयार है, मतलब अपडेट मिलते ही सब कुछ कर जाएंगे।
हाँ, हर एक किसान तैयार है। हाँ, सब कुछ कर जाएंगे।
और क्या सरकार ये चाहती है कि हर जगह के किसान आके दिल्ली बैठ जाए?
हाँ, वो कोई चाहते हैं कि ये चले जाएं, अपना काम धाम करें, हम अपने कुर्सियों पे बैठे, हम अपने घरों में बैठे, किसान अपना काम करता रहे, मारता रहे, बस ये चाहते हैं।
ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਤਾਂ ਇਹ ਬਾਰਡਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉੱਕਰਵਾਦੀ।
और तैनाती कर रहे हैं वहां पर, और बड़ा दीवार बड़ा कर रहे हैं।
ਹਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਬਣਨਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣ ਕੇ ਵੀ ਵਿਖਾਵਾਂਗੇ।
हाँ।
ਅਸੀਂ ਉਧਰੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਖੋਲ ਦਿਆਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤਿਆਰ ਨੇ।
हाँ।
ਇਹ ਆਪਦਾ ਇੱਥੇ ਬਾਰਡਰ ਇਹ ਬਣਾਈ ਰੱਖੇ ਆਪਣਾ, ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਅੱਡੋ ਅੱਡੀ ਇਹਨੇ ਕਰਤਾ ਨਾ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹਨੇ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬਣ ਕੇ ਵਿਖਾਵਾਂਗੇ।
हाँ। तो मतलब ये कह रहे हैं कि जिस तरह का वो बॉर्डर बना रहे हैं, लेकिन किसान तैयार है, किसान आगे जाएंगे। लगभग यहाँ पर देखिए पूरी तरीके से अगर आपको पूरी तस्वीर दिखाए तो पूरा आखिरी तक दिन पर दिन यहाँ पर किसानों की संख्या बढ़ती चली जा रही है। किसानों की पूरी तैयारी है कि वो आगे जाएंगे, लेकिन अभी कल का जो निर्णय आया है, अभी तक जो इनके मुखिया हैं वो कह रहे हैं हम उस पर सोच विचार करेंगे। 21 तारीख को ये तय होगा कि आगे क्या करेंगे। तमाम जगह से यहाँ किसान आए हैं। आप जैसा कि देखा भी और भी हम दिखाए थे, देखिए आप भी हैं साथ में। आप बताएं कि निर्णय कल आया है, अभी आपने बताया आप मध्य प्रदेश से आए हैं, निर्णय कल आया है, क्या लग रहा है, क्या सरकार टाल रही है चीज़ें? क्या लग रहा है सरकार नहीं चाहती है, सरकार चुनाव का इंतजार कर रही है? क्या ये कैसा निर्णय है? 5 साल की गारंटी मतलब क्या?
नहीं कर सकते, क्योंकि इसका उस व्यक्ति का अतीत इस बात की गवाही देता है कि ये व्यक्ति कभी भी किसी काम को परफेक्टली करने में सक्षम है ही नहीं मानसिक रूप से। तो हम किसान परिवार बिल्कुल भी अपेक्षा नहीं करते कि ये इतनी जल्दी मानेंगे। ये संघर्ष,
लेकिन ये जी बिल्कुल संघर्ष की आप बात कर रहे हैं, लेकिन आप देखिए कि जितने जो आप मध्य प्रदेश से आए हैं, मध्य प्रदेश में भी अभी एक अपडेट आया कमलनाथ को लेके, तमाम जो विपक्ष है वो भी पूरे पुरजोर तरीके से या मजबूत तरीके से किसानों के हक में नहीं बोल रहा है या आ रहा है उसके साथ खड़ा हो रहा है। तो तमाम चीज़ें अभी आपके वहाँ ही अपडेट आया कि कमलनाथ भी जा रहे हैं, धीरे धीरे पूरा विपक्ष बीजेपी की तरफ ही जा रहा है। तो आखिर में किसान की बातें सिर्फ किसान ही उठा रहा है, इसके अलावा कौन है उठाने वाला? जो नेता, जो विपक्ष ऑपोजिशन अपने आप को कहता है, वो कहाँ है इस समय?
देखिए, देश की राजनीति में दो बच्चे हैं, एक बीजेपी है और एक कांग्रेस है, और ये दोनों एक ही सिक्के के पहलू हैं। तो यहाँ विपक्ष है ही नहीं, सरकार है ही नहीं, दोनों एक हैं। तो हम किसान परिवार की जो लड़ाई है वो इन दोनों से है, सत्ता से भी है और विपक्ष में भी है। क्योंकि जब ये कांग्रेस सत्ता में थी तभी ये सब चीज़ें शुरू हुई थी, और आज बीजेपी सत्ता में है, कांग्रेस विपक्ष में है, स्थितियां जस की तस बनी हुई है। तो ये दोनों हमारे लिए समस्या है और हमें इन दोनों से लड़ना है।
जी बिल्कुल, तो लगातार देखिए। अच्छा, एक आखिरी सवाल लेंगे। आदिवासी समाज, आप कह रहे हैं यहाँ पर आप आदिवासी समाज का वो कर रहे हैं, प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, तो आदिवासी समाज हो गया, पिछड़ा समाज हो गया, दलित समाज हो गया, आपको लग रहा है क्योंकि सरकार तो वहाँ पे बहुत रेवड़ियाँ बांट रही है, बहुत चीज़ें कर रही है, बहुत ऐसे चीज़ें कह रही है कि हमने हर समाज के लिए काम किया, बराबर काम किया, आपको यहाँ आने की क्या ज़रूरत पड़ी?
प्रतिनिधित्व। देखिए, किसान किसान होता है, सरकार ने उसे ST, SC, OBC और सामान्य में बांटा है। आज आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ किसान है, जातियाँ नहीं है। यहाँ किसान है, क्षेत्रवाद नहीं है। यहाँ किसान है, धर्म नहीं है। तो हम तो किसान हैं और हम किसान के हक और हित की बात करते हैं। और बतौर आदिवासी समाज हम पिछले 75 सालों से 5वीं अनुसूची की मांग कर रहे हैं। सरकार ने 75 साल बात करने करने में निकाल दिए हैं। तो हम सरकार से आज भी अपेक्षा नहीं रखते कि वो MSP के ऊपर कोई निर्णय लेगी, क्योंकि मुद्दा देखिए, मुद्दा सिर्फ गेहूं की MSP नहीं है, मुद्दा सिर्फ गेहूं की MSP नहीं है, धान भी है।
लेकिन कर रहे हैं कुछ, तो फिर कर क्यों रहे हैं ये आंदोलन?
कई किसान सुपारी की खेती करते हैं, कई किसान लौंग की खेती करते हैं, कई किसान इलायची की खेती करते हैं। तो किसान वर्ग हमारा बहुत बड़ा है, लेकिन एकता का सूत्र MSP है। इस MSP के ऊपर पूरा किसान परिवार एक साथ है।
जी बिल्कुल, तो देख आपने सुना कि एमएसपी जो है वो प्राथमिकता है। इस एमएसपी के ऊपर पूरा देश का किसान खड़ा है। यहाँ पर आए तमाम जगह से लोगों की यही एक मांग है कि एमएसपी को सरकार प्राथमिकता दे, एमएसपी पर कानून बनाए और एमएसपी पर सरकार किसानों से उनकी फसल ले। तो तमाम चीज़ें हैं। कल का निर्णय ये बताता है कि किसान इससे खुश नहीं है। अब 21 तारीख सबसे अहम है। अभी तक रविवार अहम था, अब 21 तारीख सबसे अहम है। क्या होगा 21 तारीख को ये देखना होगा। तब तक के लिए और अपडेट आप देखते रहिए। शंभू बॉर्डर पे मौजूद हूँ, सामने हर तरफ आपको किसान दिख रहे होंगे। अपने सहयोगी ज्योति के साथ मैं अमन श्रीवास्तव, शंभू, पंजाब।